डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 26 May 2023 फ्राइडे यानी कि शुक्रवार के दैनिक Rashifal के बारे में। सामान्य विश्लेषण होता है, आपके गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता अवश्य लिखकर जाइएगा। पंचांग इस तरह से है, तिथि रहेगी सप्तमी, नक्षत्र श्लेषा, योग ध्रुव, करण गरज और वार रहेगा शुक्रवार और शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 5:27 AM पे उदय होकर अस्त होंगे 7:12 PM पर। चंद्रमा कर्क में रहेंगे, नक्षत्र अश्लेषा। सूर्य महाराज वृषभ में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा रोहिणी। विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 4:05 AM से 4:46 AM, Abhijit मुहूर्त 11:52 AM से 12:47 PM और अमृत काल 7:02 PM से 8:50 PM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 10:36 AM से 12:19 PM और गुलिक काल 7:10 AM से 8:53 AM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार काली चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर और शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष, आज का दिन आपका काफ़ी अच्छा दिख रहा है। आज यात्रा के योग अचानक से बन सकते हैं, किसी शुभ यात्रा पे जाने का अवसर प्राप्त हो सकता है, रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे और बहुत क्रिएटिव भी रहेंगे आज। आज का दिन काफ़ी शुभतापूर्ण, काफ़ी सकारात्मकतापूर्ण दिख रहा है। अ, बस एक चीज़ कहूँगा कि अ, मन की बातें जाहिर करने से पहले समझ लीजिएगा किसके सामने वो बातें बोल रहे हैं, किसको एक्सप्रेस कर रहे हैं। ये मेष की एक प्रॉब्लम भी होती है, बहुत बार बता चुका हूँ। ये कहीं पर भी कभी-कभी अपने मन की बातें शेयर करना शुरू कर देते हैं और ये देखते नहीं हैं कि वो बातें ही आगे चलकर इनको नुकसान देंगी। तो हर व्यक्ति से शेयर नहीं करना चाहिए, ये बात आपको समझना है और इसका आज ध्यान बहुत देना है। इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। आज सब कुछ अच्छा रहेगा लेकिन मन थोड़ा सा उदास रहेगा। जहाँ तक करियर की बात है, फाइनेंस फील्ड में है, बहुत अच्छा दिन है। बिजनेस के हिसाब से कुछ नई शुरुआत करना चाह रहे थे बिजनेस में, अच्छा दिन है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, बहुत कंट्रोलिंग से बन रहे हैं और अगर ये ऐसा हो रहा है तो आपको इस पर काम करना पड़ेगा। ज़्यादा कंट्रोलिंग बने तो आगे चलकर नुकसान होगा। वैवाहिक जीवन अच्छा है लेकिन मन में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, ओवर थिंकिंग बहुत हो रही है। ऐसे सिचुएशंस आप अपने मन में क्रिएट कर लेते हैं जो वास्तविकता से दूर हैं और इसके कारण वैवाहिक जीवन में और प्रॉब्लम्स आ रही हैं। स्टूडेंट्स, देखिए कि आपके साथ वाले बच्चे, आपके साथ वाले स्टूडेंट्स कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या उनका तरीका है। कहीं कहीं पे कंपैरिजन्स करने भी चाहिए और वो अच्छी चीज़ भी होती है, स्पेशली अगर आप कुछ कॉम्पिटिटिव कर रहे हैं तो। सेहत, आँखों की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक आपका भाग्यस्थान बली है, तो ठीक है, दिन अच्छा है। थोड़ा पूजा पाठ के साथ दिन को की शुरुआत करिएगा और अच्छा जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको आ, काली चालीसा का दो बार पाठ करना है और काली माता को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण करने हैं। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है वाइट, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। टॉरस वृषभ, वाणी पर नियंत्रण रखिएगा और बड़ा कोई फाइनेंशियल निर्णय मत लीजिएगा। धन अचानक से भले ही आ जाए, आज दिख रहा है कि अचानक से धन आ सकता है, लेकिन धन कहीं पे लगाइएगा मत, किसी को दीजिएगा मत। इच्छाओं पर थोड़ा कंट्रोल करके रखना है। ऐसा लग रहा है कि बहुत लोगों की मदद करते हैं, लेकिन जब आपकी बारी आती है कि उनसे कुछ कार्य कराएं या उनसे मदद मांगे तो वहाँ से लोग मना कर देते हैं, और ऐसा रिसेंटली ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, ये आ, कई लोगों का ऐसा व्यक्तित्व होता है कि वो मदद मांग लेते हैं, लेकिन खुद मदद करने का जब समय आता है तो वहाँ पे पीछे हट जाते हैं। कोई बात नहीं, इस चीज़ को ज़्यादा अपने दिल पर मत लगाइए और अपने जीवन में आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए, ज़्यादा किसी पर डिपेंडेंट मत रहिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे ठीक दिख रहा है। अगर लॉ फील्ड से जुड़ा कुछ आपका कार्य है, अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस बिजनेस में थोड़ा सा आपको इन्वॉल्व होना पड़ेगा। बिजनेस में जो भी व्यक्ति बिजनेस पैशन के साथ करता है, इन्वॉल्वमेंट के साथ करता है, वो आगे भी बढ़ता है, उसको एंजॉय भी करता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा पैशन और थोड़ा इन्वॉल्वमेंट की कमी दिख रही है। लव लाइफ, थोड़ा प्रयास कीजिए, कुछ अलग कीजिए अपने पार्टनर के लिए। अभी लग रहा है कि चीज़ें बहुत बोरिंग हो गई हैं। वैवाहिक जीवन अच्छा है, लेकिन इमोशनल कंपेटिबिलिटी पर काम कीजिए। सब कुछ ठीक है, लेकिन और बेटर हो सकता है। स्टूडेंट्स, आप अपने पढ़ने का तरीका थोड़ा अलग से निकालिए, अपने आप निकालिए। बहुत इन्फ्लुएंस हो रहे हैं कि उसने ऐसा किया तो उसके इतने नंबर आए। ज़रूरी नहीं कि वो कोई और व्यक्ति अपने तरीके से आगे बढ़ा है तो आप भी उसी तरीके से आगे बढ़ पाएंगे। एक इंडिविजुअलिटी ढूंढनी पड़ेगी। सेहत के हिसाब से पेट के रोग और लिवर के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है। ठीक है दिन, बस मानसिक स्वरूप से थोड़ी कभी कभी परेशानी हो सकती है, स्थिरता रखिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका सात, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। जेमिनाई मिथुन, थोड़ा सा सपोर्ट की आवश्यकता है आपको मानसिक रूप से। ऐसा लग रहा है कि आ, कुछ चीज़ें हैं जिसको लेकर आप परेशान हैं, कुछ चीज़ें हैं जो समझ नहीं आ रही हैं, और यहाँ पे एक मेंटल सपोर्ट की आपको आवश्यकता है। कोई ना कोई व्यक्ति होता है जीवन में जो हमें समझता है, भले एक हो, दो हो, तीन हो, जो भी हो, उनसे बातचीत कीजिएगा। थोड़ा बड़ा सोचिए, आप छोटी मोटी चीज़ों में इतना खो गए हैं कि आगे के बारे में सोच ही नहीं रहे। और इसके साथ ही ये भी कहूँगा कि थोड़ा एक्शन ओरिएंटेड भी रहिए। प्लानिंग दुनिया भर के करते हैं, लेकिन समय आने पर उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट ना करना, वो प्लानिंग का कोई यूज़ नहीं होता। आप अपनी ऊर्जा का सही इस्तेमाल कर ही नहीं रहे, वो मानसिक ऊर्जा हो या शारीरिक ऊर्जा हो।
इन्वेस्टमेंट बिल्कुल नहीं करनी, आज अच्छा दिन नहीं है। ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा दिख रही है। करियर के हिसाब से अच्छा दिन रहेगा। कंसल्टेशन बेस्ड कार्य करते हैं, लाभ होगा। बिजनेस, कुछ सरकारी कार्य अटक रहे थे पूर्ण होंगे, वैसे दिन अच्छा है बिजनेस में। सोने से संबंधित, मेटल से संबंधित कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, इम्बैलेंस दिख रहा है, आपकी तरफ से थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, लेकिन आप उस प्रॉब्लम को एक्सेप्ट नहीं कर रहे। वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं है। आज का दिन लड़ाई झगड़े से पूर्ण हो सकता है। लोगों का इन्वॉल्वमेंट इतना हो गया है आपके मैरिड लाइफ में, वो आपके इन लॉज हों, दोस्त हों या कोई भी हो, उसके कारण प्रॉब्लम्स और बढ़ रही है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, किसी पर्टिकुलर चीज़ पर मेहनत कर रहे हैं, करते रहिए। भले ही अभी अच्छे रिजल्ट नहीं मिल रहे, आगे चलकर अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, जोड़ों का दर्द तंग करेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है, तो ओवरऑल तो दिन आज का ठीक जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा माता की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक आपका सात, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। कर्क कैंसर, जीवन में प्रायोरिटीज़ की कमी दिख रही है आपके। किस चीज़ पर कितना समय देना है, कहाँ पे कितना फोकस करना है, गैर ज़रूरती चीज़ों पर ज़्यादा टाइम लगाते हैं, ज़रूरती चीज़ों को इग्नोर करते हैं, और ऐसा लंबे अरसे से चल रहा है। अगर ऐसा हो रहा है तो देखिए, समय किसी का नहीं होता, समय बस निकलता रहता है हाथ से। कब महीना होगा, कब दो महीने होंगे, कब साल होगा, कब सालों होंगे, कुछ नहीं पता चलता। समय बहुत तेज़ गति से आगे निकलता है। तो अपने जीवन में प्रायोरिटीज़ लाइए, क्या कार्य सबसे महत्वपूर्ण है उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए। धन का संचय कीजिए, धन बहुत ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, बार बार ऐसा दिखता है कि आपके साथ ये चीज़ होती है। और एक इंडिविजुअल अप्रोच लाइए जीवन में। किसी ने कुछ कह दिया, आपका मन बस वहीं पे भाग चलता है। ऐसा आजकल थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, इन चीज़ों पर काम कीजिए। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं दिख रही। करियर के हिसाब से अगर आप एजुकेशन फील्ड में हैं, लाभ होगा। बिजनेस, बिजनेस में अच्छा दिन है आज का। अगर नुकसान हो गया था तो उसकी भरपाई हो सकती है। लव लाइफ, यहाँ पे प्रॉब्लम ये दिख रही है कि आप झूठ नहीं बोल रहे, लेकिन चीज़ों को छुपा बहुत रहे हैं, घुमा बहुत रहे हैं। आपको भी ये पता है, भले ही अभी ना ये चीज़ें सामने आगे चलकर आएंगी। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे सब कुछ ठीक दिख रहा है। स्टूडेंट्स के हिसाब से और संभावनाएं ढूंढिए, स्पेशली उनकी बात कर रहा हूँ जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं। अगर आपके पास ऑप्शंस नहीं है तो आगे जाके कहीं फंस जाएंगे। तो हमेशा अपने पास ऑप्शन वन टू थ्री फोर फाइव आज के टाइम में लेके चलना चाहिए। आ, सेहत, हृदय संबंधित कोई भी रोग है, दिक्कत बढ़ेगी। सर्वाष्टक में आपका छठा स्थान बली है। एक अलग सी फ्रस्ट्रेशन आज चलेगी। शायद कई चीज़ें हैं जो आपके विरुद्ध जा रही हैं आजकल और मिलकर आज को आज आपको बहुत परेशान करेंगी। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका आठ, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। सिंह, सकारात्मकता की अनुभूति हो रही है, पूरा दिन बहुत अच्छा जाएगा आपका। और अगर आपको कोई नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है, अगर आपकी कोई निंदा बहुत कर रहा है, देखिए ये आपके ऊपर है, आप उस चीज़ को कैसे लेते हैं। अगर आपका कोई क्रिएटिव क्रिटिसिज्म करता है, आपकी कोई निंदा आपको सुधारने के लिए करता है, जो बहुत कम लोग करते हैं, तो उससे कुछ सीखिए। लेकिन अधिकतम लोग केवल आपको लो दिखाने के लिए, आपका मोराल डाउन करने के लिए, आपके कॉन्फिडेंस को ब्रेक करने के लिए आपकी निंदा करते हैं। तो उन लोगों को जितना इग्नोर करना सीखेंगे उतना अच्छा है, क्योंकि बाकी सब कुछ ठीक दिख रहा है, लेकिन आजकल ये दिख रहा है कोई भी आपको आपके लिए कुछ भी निंदात्मक शब्दों का प्रयोग करता है, आप बहुत उससे विचलित हो जाते हैं, बहुत प्रभावित हो जाते हैं। जीवन में जीना है, आज के टाइम पे सर्वाइव करना है, तो थोड़ा सा आपको इग्नोरेंट बनना पड़ेगा। एक मेच्योरिटी झलक रही है, बाकी दिन पूरा अच्छा है, लेकिन ऐसा लग रहा है कोई अजीब सा डिसीजन आज ले सकते हैं, स्पेशली पैसों से संबंधित, उससे बचिएगा, पुरानी चीज़ों में नहीं जाइएगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा कॉन्फिडेंस गिरता हुआ दिख रहा है, उस पर काम कीजिएगा। आज गलतियाँ हो सकती हैं। बिजनेस बिजनेस में अच्छा दिन है। अगर आप टेक्सटाइल या फिर मेकअप का जो प्रोडक्ट होते हैं उनसे जुड़ा कुछ भी कार्य है आपका, लाभ होगा। लव लाइफ, बातचीत कीजिए, बातचीत अच्छे स्तर पर थोड़ी बंद हो गई है। वैवाहिक जीवन और अपने लाइफ पार्टनर के बारे में समझिए, क्यों वो ऐसे रिएक्ट कर रहे हैं, अगर बुरी तरह से रिएक्ट कर रहे हैं। कभी-कभी हम व्यक्ति के गुस्से को देखते हैं, हम व्यक्ति के रिएक्शन को देखते हैं, लेकिन उसके पीछे क्या कारण है उसको हम भूल जाते हैं या नज़रअंदाज कर देते हैं। अगर आपके लाइफ पार्टनर गलत तरीके से आजकल रिएक्ट कर रहे हैं, गुस्सा कर रहे हैं, तो बात हो सकता है कोई और हो, वो बात तक पहुंचने का प्रयास कीजिएगा। सेहत, सॉरी स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ा आगे के बारे में सोचिए। आप फ्यूचर प्लानिंग पर थोड़ा सा आपका ध्यान आजकल कम जा रहा है। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर तंग करेंगे। सर सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, दिन आज का अच्छा ही जाएगा, अच्छे विचार आएंगे, सकारात्मक विचार आएंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ करके दुर्गा माता को घी का दिया अर्पण करना है। शुभ अंक आपका सात, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। वर्गो, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम बहुत एग्जॉस्टेड हो जाते हैं मेंटली फिजिकली। हम इतना काम करते हैं, इतना अपने आप को व्यस्त रखते हैं कि हमें समझ नहीं आता कि हम एग्जॉस्टेड हो चुके हैं, हम थक चुके हैं। और ये जो मेंटल फटीग होती है ये बहुत तंग करती है। लोग, हमें समझ नहीं आता कि हम मानसिक तौर से थके हुए हैं। अभी भी ऐसा ही दिख रहा है। ऐसा लगता है कि एक वैकेशन की आपको आवश्यकता है, एक छोटे से ब्रेक की आपको आवश्यकता है। और कभी-कभी ऐसा करना चाहिए, भले एक दिन का हो, दो दिन का हो, एक ब्रेक अवश्य लीजिएगा जिसमें आप अपने रोज़मर्रा के कामों को छोड़कर कुछ अलग करें, एक शांत जगह पर अपना समय व्यतीत कीजिए। वो बहुत अनिवार्य आपके लिए दिख रहा है, उसकी प्लानिंग कर लीजिएगा। भले ही अभी ना कर पाएँ, आने वाले दो तीन दिन में, एक हफ्ते में कर पाए, लेकिन एक छोटा सा वैकेशन अपने लिए, छोटा सा ट्रिप, एक ब्रेक अपने लिए अवश्य प्लान कीजिएगा। उसकी आवश्यकता बहुत दिख रही है। ऐसा लगता है कि अपने मन पर, अपने विचारों पर बिल्कुल कंट्रोल नहीं है और उसके कारण गलत निर्णय भी ले रहे हैं, गलत लोगों का साथ ले रहे हैं, गलत लोगों पर विश्वास कर रहे हैं। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अपनी फैमिली को समय अवश्य दीजिएगा। कर, करियर के हिसाब से अगर आप सर्विस इंडस्ट्री में हैं, अगर आप हेल्थ केयर इंडस्ट्री में हैं, लाभ होगा। टूरिज्म इंडस्ट्री में भी है तो लाभ होगा। बिजनेस बिजनेस में भी आज का दिन ठीक ही है। अगर आपका फैमिली बिजनेस है तो और अच्छा रहेगा। लव लाइफ, ऐसा लग रहा है कि आप अपने पार्टनर को अटेंशन नहीं दे रहे। अगर रिलेशनशिप में है तो आपके पार्टनर अटेंशन डिज़र्व करते हैं और अगर आप नहीं दे पा रहे तो गलती कहीं ना कहीं आपकी ही है। वैवाहिक जीवन, हाँ, यहाँ पे झगड़े आज हो सकते हैं। स्टूडेंट्स, आप बहुत चीज़ों के बारे में आपको पता ही नहीं आसपास क्या चल रहा है। थोड़ा सा सतर्क हो जाइए, देखिए आसपास क्या चल रहा है, क्या चेंजेस आ रहे हैं स्टडी में, आ, इसके बारे में थोड़ा जागरूक रहिए। सेहत के हिसाब से हृदय संबंधित रोग और जिनको नसों की कोई प्रॉब्लम है, दिक्कत होगी। सर्वाष्टक में आपका चौथा स्थान बली है। इमोशंस पर थोड़ा सा कंट्रोल जाता हुआ दिख रहा है। जब जो मैंने शुरू में वैकेशन की बात करी थी उस पर विचार कीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको काली चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका वाइट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तुला लिब्रा, आ, दिन तो ठीक है, आ, बहुत साहस रहेगा, ऊर्जा बहुत रहेगी, लेकिन आप गलत जगह पे अपनी ऊर्जा आजकल वेस्ट कर रहे हैं, गलत लोगों पर विश्वास कर रहे हैं। किसको कितना समय देना चाहिए, किसको अपने जीवन में कितना इन्वॉल्वमेंट देना चाहिए, किस चीज़ को प्रायोरिटी पे रखना चाहिए, ये सब कहीं ना कहीं गड़बड़ कर रहे हैं। थोड़ा सा इस पर काम कीजिए, तभी जीवन आगे बढ़ेगा, तभी जीवन में बैलेंस आएगा। वैसे आज का दिन बहुत अच्छा है। आज कोई बहुत अचानक से नई अच्छी अपॉर्चुनिटी जीवन में आ सकती है, पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, स्थिरता आती हुई दिख रही है। आज का दिन वैसे अच्छा है, लेकिन जो मैंने कहा प्रायोरिटी, इस पर काम कीजिएगा। आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आज कोई अच्छी न्यूज़ आपके लिए, आपके परिवार के लिए आती हुई दिख रही है। करियर, अगर कोई आइडिया है तो उसको एक्सप्रेस किया कीजिए। अभी ऐसा लगता है कि बहुत सारे आइडियाज़ आते हैं, लेकिन जब उनको एक्सप्रेस करने का टाइम आता है आप चूक जाते हैं। इसके कारण करियर में उतना आगे नहीं बढ़ पा रहे जितना बढ़ सकते हैं। बिजनेस, फाइनेंस, एजुकेशन फील्ड में है, लाभ होगा। लव लाइफ, जो अभी समय चल रहा है इसमें इसको अच्छा बनाने की कोशिश कीजिए। अभी क्या हो रहा है कि आप फ्यूचर को अच्छा बनाने के चक्कर में अपने प्रेजेंट को ख़राब कर रहे हैं और ऐसा कई लोग करते हैं। प्रेजेंट पर फोकस कीजिए। वैवाहिक जीवन ठीक है, सब कुछ अच्छा दिख रहा है, आज कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। स्टूडेंट्स, कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस एकदम डाउन हो चुका है, कुछ ऐसा लगता है रिसेंटली हुआ है, इस पर काम कीजिएगा। सेहत के हिसाब से चेस्ट की प्रॉब्लम, लोअर बैक पे दर्द और सर से संबंधित कोई प्रॉब्लम। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, दिन ओवरऑल तो अच्छा ही जाएगा। यात्रा के योग बन सकते हैं अचानक से। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका छः, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। स्कॉर्पियो वृश्चिक, अच्छा दिन है, बहुत अच्छा दिन है आज का। धन भी आता हुआ दिख रहा है, कॉन्फिडेंस भी बढ़ता हुआ दिख रहा है, चीज़ें भी पूरी होती हुई दिख रही है और अथॉरिटी बहुत रहेगी आज पूरे जीवन में।
थोड़ा अपने व्यक्तित्व में एक फ्लेक्सिबिलिटी रखिए। कभी कभी थोड़ा रिजिड हो जाते हैं, ये व्यक्तित्व भी होता है थोड़ा वृश्चिक का, अड़ियल स्वभाव हो जाता है। उसके कारण क्या होता है ना कि कोई अपॉर्चुनिटी आती है, पहले आप उसको समझ नहीं पाते, फिर बाद में पता चलता है कि हाँ ये चीज़ कर लेते तो अच्छा होता। और ये आजकल थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, इस पर विचार कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल कर सकते हैं, अच्छा दिन है। गुस्सा शाम के समय बहुत रहेगा और अच्छी भली मात्रा में गुस्सा आता हुआ दिख रहा है आज, और ये अपनों पर गुस्सा आपका निकलेगा, एग्रेशन अपनों पर निकलेगा। थोड़ा सा शाम के समय, रात के समय अपने एग्रेशन पर कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे चीज़ें ठीक है, कोई नया कार्य आपको दिया जा सकता है। बिजनेस बहुत शुभ दिन है। अगर आप रियल एस्टेट या हॉस्पिटैलिटी ट्रैवल इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ बहुत मटेरियलिस्टिक सा बन गया है आपका रिलेशनशिप, बहुत कंडीशनल सा बन गया है, इस पर काम कीजिएगा। वैवाहिक जीवन आज का ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। स्टूडेंट्स बहुत शुभ दिन है, कोई एग्जाम अगर आपका पड़ता है आज तो बहुत अच्छा करेंगे। सेहत के हिसाब से बीपी की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका धन स्थान बली है तो ठीक है, दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। धनु बहुत शुभ दिन है आज का। आज भाग्य का साथ मिलेगा, आज साहस, पराक्रम, ऊर्जा सब कुछ अच्छा रहेगा। इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, अपनी ज़रूरतें पूरे कर पाएंगे, अपने रुके हुए कार्य पूर्ण कर पाएंगे और इमोशनल लाइफ में भी आज का दिन अच्छा दिख रहा है। बहुत शुभ दिन है, लाभ उठाइएगा आज का। इन्वेस्टमेंट भी करी जा सकती है। जो चैलेंजेस आ रहे थे जिनसे आप थोड़ा सा घबरा रहे थे आज, उनको भी फेस कर लेंगे, उनको भी पूरा कर लेंगे। करियर, एजुकेशन या डेटा से जुड़ा आपका कुछ कार्य है तो लाभ होगा। बिजनेस, रियल एस्टेट से जुड़ा कुछ बिजनेस है, लाभ होगा। लव लाइफ, यहाँ पे बहुत अच्छा दिन दिख रहा है, चीज़ें बहुत सकारात्मक रहेंगी। वैवाहिक जीवन में थोड़ा इमोशनल कनेक्शन की आज कमी दिखेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, चेंजेस बहुत लाने पड़ेंगे और आपको भी कहीं ना कहीं पता है, लेकिन वो चेंजेस आप ला नहीं रहे, उनको पूर्ण करने के लिए, उन चेंजेस को लाने के लिए आप कुछ कार्य नहीं कर रहे। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शंस तंग कर सकते हैं और गले के रोग तंग कर सकते हैं। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका प्रथम स्थानीय बलि है तो दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गण दुर्गा चालीसा का और लक्ष्मी चालीसा का एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। मकर, कैप्रिकॉन, दिन ठीक है, सेहत का ध्यान दीजिएगा। आप जीवन के कुछ चीज़ों को, कुछ एस्पेक्ट्स को बहुत ज़्यादा उन पर फोकस कर रहे हैं। काम हो, पैसा हो, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण होता है पैसा, काम महत्वपूर्ण होता है, लेकिन उसके कारण आप बाकी चीज़ों को बहुत इग्नोर कर रहे हैं। वो फैमिली लाइफ हो, इमोशनल लाइफ हो, हॉबीज़ हो, सेहत हो, तो एक बैलेंस लाने का प्रयास कीजिए। वैसे आज का दिन ठीक है आपके लिए सेहत का, लेकिन पूरे दिन आपको ध्यान रखना है, बाहर का खाना बिल्कुल मत खाइएगा।
आज आइडियाज़ बहुत अच्छे आएंगे, उनका उपयोग कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई बुरा दिन नहीं है, बहुत बड़ा अमाउंट मत लगाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, फाइनेंस फील्ड में है लाभ होगा। बिजनेस, कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा पैसों के संबंध में, या कोई बड़ा कार्य भी आज एक्सेप्ट मत कीजिएगा, कोई बड़ा डॉक्यूमेंट भी आज या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट भी साइन मत कीजिएगा। लव लाइफ, कमिटमेंट की प्रॉब्लम्स दिख रही है और थोड़ा सा आपके साइड से ज़्यादा है। वैवाहिक जीवन, आज झगड़े हो सकते हैं, आज अनिश्चितता बहुत दिख रही है। स्टूडेंट्स, कम्युनिकेशन पर काम करना शुरू कर दीजिए, वो एक नेगेटिव फैक्टर या आपका वीक फैक्टर दिख रहा है। सेहत के हिसाब से पेट के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, आज थोड़ा सेहत का ध्यान आपको ज़्यादा रखना ही पड़ेगा। आपके लिए उपाय ये है कि आपको काली चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है आपका वाइट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कुंभ, एक्वेरियस, बहुत शुभ दिन है आज का। आज पैसा भी आएगा, आज कार्य भी पूर्ण होंगे, आज कोई कानूनी कार्य भी पूर्ण हो सकते हैं। जो चीज़ें बहुत तंग कर रही थी, जो बर्डन आपके ऊपर था, वो भी थोड़ा कम होता हुआ दिख रहा है और शुभता हर तरफ से आती हुई दिख रही है। आज लग रहा है कि घर में भी पैसा आएगा, घर के किसी सदस्य का काम कुछ अटक रहा था वो भी पूर्ण हो सकता है। तो दिन बहुत अच्छा है, लाभ उठाइएगा। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, बुद्धिमत्ता का बहुत अच्छा आज उपयोग कर पाएंगे, नए नए आइडियाज़ आएंगे, अच्छा दिन है। करियर, अगर आप पब्लिक डीलिंग से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, अच्छा दिन है। बिजनेस, अगर आप एनिमल प्रोडक्ट्स या फूड एंड बेवरेज इंडस्ट्री या हेल्थ केयर इंडस्ट्री, इनसे जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, यहाँ पे पैसों की बातचीत आज मत कीजिएगा, कुछ भी मॉनेटरी इशू, फाइनेंशियल इशू आज डिस्कस गलती से भी नहीं करना। वैवाहिक जीवन आज का ठीक दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत शुभ दिन है आज, भाग्य भरपूर साथ देगा, अच्छा दिन है। कोई महत्वपूर्ण कार्य करना है आज पूर्ण हो सकता है। सेहत, लोअर बैक में दर्द, बॉडी में हीट ज़्यादा रहेगी, एसिडिटी ज़्यादा रहेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका लाभ स्थान बली है, तो ठीक है, बता ही रहे कि दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत पचासी प्रतिशत। पाइसेस मीन, देखिए दिन तो ठीक है लेकिन थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड हो जाइए। ये प्रॉब्लम बार बार मीन की होती है, या फिर कहिए जो द्वि स्वभाव होती है राशियाँ तीन छः नौ बारह, इनकी प्रॉब्लम होती है कंसिस्टेंसी की कमी होती है और ये बार बार जीवन में आता ही है। जितना कोशिश, ये कहना कि ये लोग कंसिस्टेंट हो जाएंगे, थोड़ा सा उसमें प्रॉब्लम हमेशा होती है क्योंकि वो व्यक्तित्व ही नहीं होता। भले ही दो हफ्ते तीन हफ्ते काम कंसिस्टेंसी से कर ले, फिर अचानक से प्रॉब्लम आती है क्योंकि द्वि स्वभाव की राशि है। लेकिन कोशिश करिए कि जितना कंसिस्टेंस, जितना स्टेबिलिटी अपने लाइफ में आप ला सकते हैं, एक टाइम टेबल फॉलो करना शुरू कर दीजिए जिसको आप आराम से फॉलो कर भी सके। कई लोग ऐसे टाइम टेबल बना लेते हैं या कुछ ऐसा प्लान कर लेते हैं जो वो कर नहीं सकते वास्तविकता में। वैसा मत कीजिएगा, कोई टाइम टेबल फॉलो कीजिए, कोई टाइम टेबल बनाइए और उसके हिसाब से अपने जीवन को जीना शुरू कर दीजिए। समय का सदुपयोग आप आजकल नहीं कर रहे, इस पर कार्य कीजिएगा। आज कोई कॉन्ट्रैक्ट शायद आपको साइन करना पड़े या कुछ भी अगर लीगल डॉक्यूमेंट साइन करना होता है तो बहुत ध्यानपूर्वक ही कीजिएगा। वैसे आज का दिन ओवरऑल अच्छा दिख रहा है, कोई नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। करियर, अगर आप ह्यूमन रिसोर्स या फिर हेल्थ केयर इनसे जुड़ा कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस, आज कोई डिसीजन नहीं ले पाएंगे, तो आज मैं यही कहूँगा कोई बड़ा निर्णय अगर आपको बिजनेस में लेना है तो थोड़ा अवॉइड कीजिएगा। लव लाइफ, आगे बढ़ने का विचार कीजिए, कैसे एक साथ आगे बढ़ पाएंगे, कैसे अपने रिलेशनशिप को और ग्रो कर पाएंगे। वैवाहिक जीवन अनिश्चितता दिख रही है, लड़ाई झगड़े दिख रहे हैं। स्टूडेंट्स, ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, ये प्रॉब्लम देगा। सेहत के हिसाब से नसों की प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, ओवरऑल आज का दिन अच्छा जाएगा। आपके लिए उपाय ये है कि आपको लक्ष्मी चालीसा, काली चालीसा एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका तीन, कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। तो यह था 26 मई का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।